Hello guys, welcome back to my channel DAAWAT. तो गाइस आज हम लोग बना रहे हैं सिर्फ और सिर्फ 1 कप सूजी से आधा किलो से भी ज़्यादा वेट वाला cake. जी हाँ, आपको यकीन नहीं हो रहा होगा, लेकिन ये जो आज का cake बना है इतना ज़्यादा सॉफ्ट स्पॉन्जी बनता है कि बेकरी जैसा इसका टेक्सचर आता है। अगर आप लोग अंडा, दही कुछ भी यूज़ नहीं करना चाहते तो ये रेसिपी आप लोगों के लिए है। तो यहाँ पर ये जो स्मूथ से टेक्सचर वाला cake बनने वाला है सिर्फ और सिर्फ 1 कप सूजी से बनेगा। तो रेसिपी आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो सबसे पहले यहाँ पर लाइक कीजिएगा और मेरा जो कमेंट बॉक्स है वो पूरा रेड हार्ट से भर दीजिएगा। चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं गाइस। तो सबसे पहले यहाँ पर cake को बेक करने के लिए हमने यहाँ पर 7 इंचेस का टिन लिया है। उसे तेल से ना सबसे पहले आपको ग्रीस करना है। उसके बाद cake आसानी से छूटे इसीलिए आपको यहाँ पर एक बटर पेपर भी इसके अंदर डाल देना है। बटर पेपर नहीं है तो इसके अंदर तो थोड़ा सा सूखा मैदा भी आप लोग इसके ऊपर डाल सकते हैं। चलिए अब cake के लिए बैटर बनाते हैं। तो जैसे कि मैंने पहले ही कहा है कि आज का cake हम लोग सूजी से बनाएंगे। तो 1 कप सूजी मैंने यहाँ पर ली है। सूजी आपको जो बारीक वाली, एकदम जो बॉम्बे रवा जिसे कहते हैं ना, एकदम बारीक वाली सूजी जो हम लोग हलवा बनाने में यूज़ करते हैं, वो आपको लेनी है। अगर मोटी वाली उपमे की सूजी अगर आपके पास है तो उसे आप बस 2 से 3 मिनट के लिए मिक्सी में चलाकर एकदम फाइन ग्राइंड कर सकते हैं। इस सूजी में हमने यहाँ पर 3/4 कप दूध मिलाया है। धीरे धीरे करके इस तरह से डाल देंगे। सूजी तो अपने आप सारा दूध पी जाएगी। देख सकते हैं यहाँ पर सारा दूध इसमें एब्सॉर्ब हो चुका है, देख ही सकते हैं। 3/4 कप दूध हमने इसमें मिला दिया है, इस तरह से देख सकते हैं। यानी कि पूरा 150 एम एल दूध हमने इस सूजी में डाल दिया है। सूजी सारा दूध पी चुकी है यहाँ पर। बस 3 से 4 मिनट तक हम लोग इसे इस तरह से मिला देंगे या फेंट देंगे। फेंटने से क्या होगा, जो सूजी है एकदम लाइट और फ्लफी हो जाएगी। बस 3 से 4 मिनट तक आपको इस तरह से इसे फेंटना है। ये एक टिप है गाइस खास, जब भी आप लोग सूजी का cake बनाते हैं ना तो सूजी को पहले इस तरह से भिगो कर रखिए, नहीं तो आपका जो cake है सॉफ्ट, स्पॉन्जी और एकदम मुलायम जैसे मुंह में जाते ही घुल जाता है ना, उस तरह से नहीं बनता है, एकदम कड़क वाला cake बनता है। तो चलिए मिक्स होने के बाद हम लोग इसे 10 या 15 मिनट के लिए कम से कम ढक देंगे। 15 मिनट के बाद हमने इसे खोला है तो 15 मिनट तक हमारी सूजी ने अच्छी तरह से आराम कर लिया है। सूजी हमारी एकदम फूल चुकी है, सॉफ्ट भी हो चुकी है। सूजी फूलने के लिए और सॉफ्ट होने के लिए ही हमें इसे 15 मिनट तक हमने छोड़ा था। इसके बाद हम लोग इसमें आधा कप मैदा डाल देंगे गाइस। आप चाहे तो मैदे की जगह पर गेहूं का आटा भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप इसे और ज़्यादा हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आधा कप गेहूं का आटा मिला सकते हैं। इसके बाद 3/4 कप हमने इसमें पिसी हुई चीनी या पाउडर शुगर जो होती है वो मिला दी है। इसके बाद हमने इसमें 1/4 कप सनफ्लावर ऑयल मिला दिया है। किसी भी स्मेल वाला तेल इसमें आप लोग जैसे सरसों का तेल वगैरह ना मिलाइए, नहीं तो उसकी सारी खुशबू, सारी जो महक होती है वो cake में भी आ जाती है। तो बिना, अ, स्मेल वाला न्यूट्रल तेल आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और बस इसके बाद हमने इसमें 1/4 कप के करीब दूध मिला दिया है। थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में दूध मिलाना है और बस हल्की हाथ से आपको इसे इस तरह से एक ही डायरेक्शन में फेंट लेना है। देख सकते हैं गाइस इस तरह से। तो पूरा 1 कप दूध पहले हमने डाला था, 3/4 कप, सूजी भिगोने के लिए और अब हमने इसमें ऐड कर दिया है एक चौथाई कप। तो पूरा 200 सौ दूध हमने इसमें ऐड कर दिया है और एकदम स्मूथ सिल्की सा बैटर हमारा यहाँ पर तैयार हुआ है। इससे ना ही बहुत ज़्यादा ये पतला होना चाहिए बैटर, ना ही गाढ़ा। देख सकते हैं एक चौथाई कप दूध इसमें से बच गया है। तो यहाँ पर हमने बैटर तैयार कर लिया है गाइस। बस लास्ट में हम लोग इसमें बेकिंग पाउडर वगैरह मिला देंगे। तो यहाँ पर डेढ़ टीस्पून यानी कि वन एंड हाफ टी स्पून हम लोग इसमें डाल देंगे बेकिंग पाउडर। तो इस तरह से मार्केट में ये बेकिंग पाउडर आसानी से अवेलेबल होती है, तो ये आप लोग यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर डेढ़ टीस्पून हमने डाल दी है। इसके बाद हाफ टी स्पून आपको इसमें ऐड कर देना है खाने का सोडा या जो बेकिंग सोडा उसे कहते हैं वो। इसके बाद बस एक या दो चुटकी आपको इसमें नमक भी ऐड करना है। इससे ना cake बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। और बस एक छोटी चम्मच हमने इसमें वनीला एसेंस या चॉकलेट एसेंस भी आप लोग मिला सकते हैं। तो सारी चीज़ें मिलाने के बाद गाइस आपको बस एक मिनट के लिए इसे इस तरह से मिक्स करना है हल्के हाथ से। देख सकते हैं बैटर हमारा बहुत ही बढ़िया सा यहाँ पर तैयार हुआ है। बैटर की कंसिस्टेंसी एक बार देख लीजिएगा गाइस, इससे ना ये पतला होना चाहिए ना ही गाढ़ा, इसी तरह का होना चाहिए। तो हमने जो पहले से ही ग्रीस करके टिन रखा था ना, उसमें सारा ये बैटर आपको डाल देना है इस तरह से। देखिए एकदम बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है, रिबन कंसिस्टेंसी का बैटर हमारे यहाँ पर तैयार हुआ है। तो बैटर हमने इसमें डाल दिया है। अब आपको क्या करना है, ये जो टिन है, डब्बा है, इसे आपको चार से पाँच बार इस तरह से पटक देना है। जी हाँ, इससे क्या होगा, जो नीचे की एयर है या cake के अंदर जो हवा दबी हुई रहती है वो बाहर निकल कर आपका cake एकदम अच्छी तरीके से फूलता है, इवनली फूलता है। इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ी सी टूटी फ्रूटी, नहीं है तो प्लेन भी बना सकते हैं, नहीं तो आप लोग चाहे तो इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, नहीं तो चोको चिप्स वगैरह, नहीं तो पूरा प्लेन बना दीजिए, वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। चलिए अब इसे बेक करने के लिए रख देते हैं। तो cake बेक करने के लिए हमने ये जो कुकर है ना गाइस, इसे पाँच या सात मिनट पहले ही गैस के ऊपर रख दिया था लो फ्लेम पर गर्म होने के लिए। बस अब ये गर्म हो चुका है। इसके अंदर एक स्टील का स्टैंड रखकर उसके ऊपर ये टिन भी हम लोग रख देंगे। देख सकते हैं नीचे ना ही मैंने नमक डाला है ना ही रेत डाली है, सिर्फ एक थो छोटा सा ऊंचा वाला जो स्टैंड होता है वो रखना है। और इसके ऊपर एक ढक्कन रखकर हम लोग इसे पूरे 35 या 40 मिनट तक लो फ्लेम पर ही पका लेंगे। तो इस तरह से आपको इसके ऊपर पैक ढक्कन रखना है। अगर ढक्कन नहीं रख रहे हैं, कुकर की जो ढक्कन होती है वो लगा रहे हैं, तो आपको भी उसके अंदर की रबर की रिंग और सीटी निकाल कर रखनी है, ये बात याद रखिएगा। तो 35 मिनट के बाद मैंने इसे एक बार चेक कर लिया था गाइस, लेकिन ये हल्का सा ना बीच में थोड़ा सा बेक नहीं हुआ था, तो और पाँच मिनट यानी कि पूरे 40 मिनट होने के बाद हमने इसे चेक कर लिया है। तो ये अब बिल्कुल एकदम परफेक्ट तरीके से बेक हुआ है। इसके सेंटर में ना हमने इस तरह से एक टूथपिक डालकर चेक कर लिया है। देख सकते हैं एकदम क्लियर आ चुकी है। अगर टूथपिक को थोड़ा सा भी बैटर चिपकता है तो और आप लोग पाँच मिनट तक इसे बेक कर सकते हैं, लेकिन चालीस मिनट में आराम से ये cake पक जाता है, बेक हो जाता है। चलिए पूरी तरह से ठंडा होने के बाद अब हम लोग इसे डीमोल्ड कर लेते हैं।
गर्मा गर्म ही आपको इसे इस टिन के बाहर नहीं निकालना है, ठंडा होने के बाद ही आप लोग इसे इस तरह से टिन से बाहर निकाल सकते हैं, डीमोल्ड कर सकते हैं। देख ही सकते हैं गाइस कितना बढ़िया सा आधा किलो से भी ज़्यादा इसका वेट है गाइस। मैं आपको इसका वेट भी दिखाती हूँ करके कि ये वज़न में है 615 या 17 ग्राम, यानी कि 615 ग्राम का हमारा ये cake तैयार हुआ है। सिर्फ 1 कप सूजी से हमने, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है ये, क्योंकि हमने इसमें आज ज़्यादा क्वांटिटी में सूजी यूज़ की है और थोड़ा सा मैदा भी यूज़ किया है, लेकिन आप लोग मैदे की जगह पर गेहूं का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। तो देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा सॉफ्ट यहाँ पर ये cake बना है। काटने से ही आपको यहाँ पर पता चल रहा होगा गाइस, एकदम मार्बल फिनिश वाला। देख ही सकते हैं अंदर से इसकी जाली, सॉफ्टनेस। और जो सूजी का cake होता है ना गाइस, इसकी खास बात बताऊँ आपको, ये जो अंदर की जाली देख सकते हैं, जैसे अंडे वाले cake बनते हैं ना, यानी कि एग यूज़ करते हैं जिन केक्स में हम लोग, उस तरह की जो अंदर की सॉफ्टनेस या स्पॉन्ज अंदर का बनता है, उसी तरह का स्पॉन्ज इस सूजी से बनता है। और जो हमने सूजी भिगोने वाली ट्रिक आपको बताई है ना, उसी से ये रिजल्ट आता है गाइस। तो ज़रूर इस तरह का एक बार cake ये ट्राई कीजिएगा।
और ये रेसिपी वीडियो आपको अगर हमेशा की तरह अच्छा लगा है, पसंद आया है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। तो चलिए गाइज, मिलते हैं इसी तरह से एक नए से वीडियो के साथ या नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye, God bless you.